हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका CURRENT AFFAIRS के शो में। आज है 19 मई 2020 और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 19 मई 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS. तो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किस राज्य ने चरण पादुका अभियान शुरू किया है? तो चरण पादुका अभियान शुरू करने वाला राज्य मध्य प्रदेश है। अब इस अभियान में हुआ क्या, तो इस अभियान में जो भी प्रवासी मजदूर जो कि रोड के रास्ते से गुजर रहे हैं, सरकार उन्हें जूता चप्पल प्रोवाइड करेगी, जिनके पास जूता चप्पल नहीं है, खाली पैर जो जा रहे हैं। अब यहाँ पे बात आई है मध्य प्रदेश की, तो इसके बारे में जान लेते हैं। जिसका स्थापना हुआ था 1 नवंबर 1956 को। जैसे कैपिटल भोपाल है। लार्जेस्ट सिटी की बात कर ले तो इंदौर इसकी लार्जेस्ट सिटी है। यहाँ पे कुल डिस्ट्रिक्ट्स 52 है। गवर्नर की बात कर ले तो लालजी टंडन यहाँ के गवर्नर है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के शिवराज सिंह चौहान है। लेजिस्लेचर यहाँ का यूनिकैमरल, यहाँ पे यानी कि यहाँ पे सिर्फ विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है। विधानसभा के यहाँ पे 230 सीटें हैं। आप देख सकते हैं मैप में मध्य प्रदेश कहाँ पे है, एकदम बीचों बीच में पड़ता है। यह महाराष्ट्र से टच करता है, इसका बाउंड्री गुजरात से, उत्तर प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से टच करता है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा शुरू की गई इंटर्नशिप का क्या नाम है? तो इसका नाम है टूर ऑफ ड्यूटी। अब यहाँ पे बात है ये भारतीय सेना की, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो भारतीय सेना जिसके सेनाध्यक्ष है जिनका नाम है मनोज मुकुंद नरवणे, उप सेनाध्यक्ष का नाम है लेफ्टिनेंट जनरल शरद चंद्र। अब भारतीय सेना दिवस मनाया कब जाता है? तो ये हर साल 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय सेना की कौन सी घुड़सवार सेना विश्व की एकमात्र अश्वारोही घुड़सवार सेना है? यानी कि विश्व में कहीं भी घुड़सवार सेना नहीं है, लेकिन भारत में एक सेना है जो कि घुड़सवार सेना अभी भी है। तो उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है इकसठवीं घुड़सवार सेना। बढ़ते हैं नेक्स्ट। आज का हमारा चौथा क्वेश्चन है, किस संगठन ने राष्ट्रीय प्रवासी सूचना प्रणाली की शुरुआत की है? तो राष्ट्रीय प्रवासी सूचना प्रणाली की शुरुआत करने वाला संगठन राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण है। कौन सा संगठन है? राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण है। तो ये है क्या? तो राष्ट्रीय, ये जो राष्ट्रीय प्रवासी सूचना प्रणाली है, ये एक ऑनलाइन डैशबोर्ड है जो, जो तालाबंद यानी लॉकडाउन के दौरान जो प्रवासी कामगार जो अपने घर की ओर लौट रहे हैं तो उनके आवागमन की निगरानी करेगा, उन्हें सुविधाएं प्रोवाइड करेगा ताकि उनको आने जाने में कोई दिक्कत ना हो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पांचवा क्वेश्चन है, किस संगठन ने विश्व आर्थिक स्थिति और संभावना रिपोर्ट जारी की है? तो विश्व आर्थिक स्थिति और संभावना रिपोर्ट जारी करने वाला संगठन का नाम यूएन है, यूनाइटेड नेशन। अब यहाँ पे बात है यूनाइटेड नेशन की, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो यूनाइटेड नेशन जिस, जिसके सेक्रेटरी जनरल का नाम है एंटोनियो गुटरस। हेडक्वार्टर कहाँ है यूएन का? तो न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क कहाँ पे? यूनाइटेड स्टेट्स में। फाउंड कब हुआ था? तो 24 अक्टूबर 1945 को फाउंड हुआ था। कहाँ पे फाउंड हुआ था? तो सैन फ्रांसिस्को में ये फाउंड हुआ था।
ऑफिशियल लैंग्वेजेस कौन कौन से हैं? तो यहाँ का ऑफिशियल लैंग्वेज है Arabic, Chinese, English, French, Russian, Spanish, ये सब यूएन के ऑफिशियल लैंग्वेजेस है। सब्सिडरीज की बात कर ले तो world health organisation, UNESCO और भी बहुत सारे संगठन इसके सब्सिडरीज हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। छठा क्वेश्चन है, किस संगठन ने अगली पीढ़ी के लिए बायोडिग्रेडेबल धातु प्रत्यारोपण विकसित किया है? तो बायोडिग्रेडेबल धातु प्रत्यारोपण विकसित करने वाला संगठन ARCI Hyderabad है, जिसका पूरा नाम है International Advanced Research Centre for Powder Metallurgy and New Materials. फिर से एक बार रिपीट करते हैं, International Advanced Research, International Advanced Research for Powder Metallurgy and New Materials. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सातवां क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के कामकाज की देखरेख कौन सा मंत्रालय करता है? तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के कामकाज की देखरेख पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय करता है। अब हम जान लेते हैं जो ऑप्शन गिवन है इन सब में जो मंत्रालय की चर्चा की है उनके मिनिस्टर कौन कौन है। जैसे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है, तो धर्मेंद्र प्रधान पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री है। उस तरह से नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री उनका नाम आर के सिंह है। ग्रामीण विकास मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर है। तो ये थे इनके मिनिस्टर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उस पहल का क्या नाम है जिसके तहत एक से बारह तक प्रत्येक कक्षा की शिक्षा के लिए एक समर्पित चैनल होगा? तो उस पहल का नाम पीएम ई विद्या है। क्या नाम है? पीएम ई विद्या के तहत एक से बारह तक के कक्षा के कक्षा के बच्चों के लिए एक चैनल बनाया जाएगा पीएम ई विद्या के तहत। तो ये थे आज के हमारे eight most important current affairs. अगला ये क्वेश्चन होमवर्क के लिए है, आप लोग होमवर्क में करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय। होप आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा।